अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाने वाली हूँ। तो आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन दबा दें ताकि हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि Arzoo Ansari आप हमें नमाज का तरीका बताएं, प्रैक्टिकल करके दिखाएं, तो इंशाअल्लाह वो वीडियो भी जल्द आप लोगों के सामने पेश करूँगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक जादूगर ने hazrat hussain का कटा सर क्यों खरीदा? जब दुश्मनों ने hazrat hussain रदी अल्लाह ताला अन्हु को करबला के मैदान में शहीद कर दिया तो इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि हुसैन का सर काटकर मेरे सामने लाओ। इस पर शिमर ने जाकर hazrat hussain का सर काटा और अपने सरदार इब्ने ज़ियाद के सामने लाकर रख दिया। इब्ने ज़ियाद hazrat hussain का कटा सर देखकर बहुत खुश हुआ और अपनी छड़ी hazrat hussain के सिर पर मारने लगा। उसने हुक्म दिया, अब ये सर यजीद के महल शाम भेजा जाए ताकि hazrat hussain के कटे सर को देखकर लोग इबरत हासिल कर सकें कि जो हमारे बादशाह के खिलाफ जाएगा उसका यही अंजाम होगा। कूफा शहर से शाम शहर काफ़ी दूर था, इसलिए जब सिपाही hazrat hussain रदी अल्लाह ताला अन्हु के कटे सर को लेकर यजीद के पास शाम शहर जा रहे थे तो उन्होंने hazrat hussain के सर को एक लकड़ी के संदूक में बंद करके रखा था, फिर उसे लेकर चल दिए। रास्ते में जहाँ कहीं भी ये सिपाहियों का लश्कर पड़ाव डालता और खाने पीने के लिए कुछ देर ठहरता तो ये सिपाही hazrat imam hussain रदी अल्लाह ताला अन्हु का सर संदूक से बाहर तलवार की नोक पर लगाकर रख देते ताकि उसमें हवा लगती रहे और वो ख़राब ना हो। और वो पूरा सफ़र करते करते वो लोग एक रात ईसाइयों के इबादत गाह में पहुंच गए। उस इबादत गाह में ईसाइयों का एक बहुत बड़ा जादूगर रहता था। ये सारे सिपाही hazrat hussain का सर लेकर उस जादूगर के पास पहुंचे और कहने लगे, हम मुसाफिर हैं और इसलिए आपकी इबादत गाह में रात गुजारना चाहते हैं, आप हमें इजाज़त दे दें। जादूगर ने इजाज़त दे दी। उन सिपाहियों ने वो लकड़ी का संदूक एक कमरे में रख दिया और वहां जाकर सो गए। आधी रात गुजर चुकी थी और वो बूढ़ा जादूगर बैठा कुछ जादू कर रहा था। तभी उसे आसमान की तरफ से एक रोशनी नजर आई जो उसकी इबादतगाह की तरफ बढ़ रही थी।
और फिर वो रोशनी उस कमरे के अंदर जाने लगी जहां वो संदूक जिसमें hazrat hussain का सर रखा हुआ था। ये देखकर वो जादूगर बहुत हैरान हुआ और समझ गया, इस लकड़ी के संदूक में जरूर कोई ऐसी चीज़ है जो ये सिपाही मुझसे छुपा रहे हैं। जादूगर ने रात में ही सिपाहियों के सरदार को जगाकर पूछा, मुझे बताओ इस लकड़ी के संदूक में आखिर क्या रखा है, क्योंकि मैंने अभी आसमान से एक रोशनी उतरती देखी है जो इस संदूक वाले कमरे में गई है। तुम मुझे सच सच बताओ आखिर इस संदूक में क्या है, इसकी हकीकत तुम मुझे बताओ। सिपाहियों ने उस बूढ़े जादूगर को सब कुछ बता दिया। इस संदूक में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे hazrat hussain का सर है। हमने अपने सरदार इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर हुसैन का सर काटा और उसे इस संदूक में रखकर यजीद बादशाह के पास लेकर जा रहे हैं। ये सुनकर जादूगर ने कहा, अरे ज़ालिमों, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम अपने नबी के घर वालों को कत्ल कर रहे हो। अगर आज हमारे नबी हज़रत ईसा मसीह के घर वालों में से कोई बच्चा भी अगर जिंदा होता तो हम उसे अपने सर आंखों पर रखते, और एक तुम हो कि अपने ही नबी के घर वालों को कत्ल करते जा रहे हो। तुम कैसे मुसलमान हो? फिर जादूगर ने सिपाहियों के सरदार से कहा, मेरे पास दस हजार सोने की अशरफियाँ हैं, तुम वो अशरफियाँ मुझसे ले लो और आज रात के लिए मुझे hazrat hussain का सर दे दो। सरदार ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम मुझे अशरफिया दे दो और आज रात तुम हुसैन का सर अपने पास रख सकते हो। जादूगर ने दस हजार अशरफिया निकालकर सरदार को पकड़ा दी और फिर hazrat hussain का सर लेकर अपने कमरे में आ गया। उस जादूगर ने hazrat hussain के सर को गुस्ल दिया और फिर उसे हाथ में लेकर पूरी रात रोता रहा। सुबह के वक्त उस जादूगर ने hazrat hussain के सर को देखते हुए कहा, ऐ मुबारक इंसान हुसैन, मैं गवाही देता हूँ आपके नाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं और मैं अल्लाह को अपना खुदा मानता हूँ और आज से मुसलमान होता हूँ। कयामत के दिन आप इस बात की गवाही दे देना, ऐ हुसैन, मैं सिर्फ अपने ज़ात का मालिक हूँ, इतने बहुत से सिपाहियों का मैं अकेले मुकाबला नहीं कर सकता। और फिर सुबह उस जादूगर ने hazrat hussain का सर सिपाहियों को वापस कर दिया और सिपाही वो सर लेकर यजीद के महल शाम की तरफ चल दिए। आगे का वाकया इंशाअल्लाह जल्द ही अपलोड किया जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम।